रूस वाला न्यूक्लिय प्लांट बांगलादेश के लिए बना सपना हसीना के जाते ही भारतिय कम्पनी ने समेटा काम बांगलादेश में शेख हसीना के इस्तीफे के बाद रूपपूर परमानो ओजा सयंत्र के भविशे पर संकत मंडराने लगा है इस प्रोजेक्ट के डेवलप्मेंट में लगी भारतिय कम्पनी वापस लौट गई है कम्पनी के तहट काम करने वाले सभी इंजिनियर्स और कमरचारी अपनी सुरक्षा को लेकर बांगलादेश में काम करने से कत्रा रहे हैं बांगलादेश के रूपपूर परमानो ओर्जा सयंत्र के उद्घाटन पर अनिश्चित्ता के बादल मंडराने लगे हैं इस परमानो ओर्जा सयंत्र के लिए पद्मा और जमुना नदियों के माध्यम से ट्रांस्मिशन लाइन का निर्मान कार्य अवामी लिग के सत्ता से बाहर होने के साथ ही रुका हुआ है शेख हसीना के प्रधानमंत्री पद से हटने के साथ ही इस ट्रांस्मिशन लाइन का निर्मान कर रही भारतिय कमपणी ने साइट छोड़ दी है प्रोजेक्ट डाइरेक्टर हम्मद जहेदुल हसन के अनसार ट्रांस्मिशन लाइन के बिना 12.65 बिलियन डॉलर के रूपपूर परमानो ओर्जा सयंत्र का चालू होना संभव नहीं है पावर ग्रिड कमपणी बांगलादेश PGCB के अनसार देश के पहले परमानो ओर्जा सयंत्र से राश्ट्रिय ग्रिड तक पावर ट्रांस्मिशन के लिए पदमा और जमुना दोनों में 16 किलोमीटर नदी क्रॉसिंग लाइन सहित कुल 679 किलोमीटर ग्रिड लाइन की प्रजेक डाइरेक्टर मोहमद डेलवर हुसेन के अनसार पदमा नदी क्रॉसिंग लाइन का केवल 38 प्रतिशत काम पूरा हुआ है जबकि जमुना नदी क्रॉसिंग लाइन पर प्रगती 25 प्रतिशत से भी कम है भारतिय कमपनी ट्रांसरेल लाइटिंग को 524 मिलियन डॉलर में नदी क्रॉसिंग लाइन के निर्मान का ठेका मिला है इस कमपनी को पदमा में 2 किलोमीटर सिंगल सर्किट 400 केवी लाइन और एक 7 किलोमीटर डबल सर्किट 400 केवी लाइन और जमुना के माध्यम से 1 और 7 किलोमीटर 230 केवी लाइन का निर्मान करना है अधिकारियों के अ की युनिट एक से बिजी का संचार किया जा सके हुसेन ने कहा कि पदमा में पानी के भारी प्रवाह के कारण जुलाई के मध्य से निर्मान कार्य रोकना पड़ा उन्होंने कहा इसके बाद बांगलादेश में विरोध प्रदर्शन शुरू हो गए और अधिकांच श्रमिक औ अधिपार करने वाली लाइनों में काम कर रहे थे हुसेन ने कहा उन में से अधिकांच भी भी वापस नहीं आये हैं इसलिए काम फिर से शुरू होने का कोई संकेत नहीं है काम कब तक पूरा होगा इसके लिए समय सीमा देना मुश्किल है रोकपूर के प्रोजेक डाइरेक संशोधित कार्यक्रम के अनुसार यूनिट एक डिसंबर में शुरू होनी थी लेकिन ग्रिड लाइन की खराप प्रगती से संकेत मिलता है कि समय सीमा पूरी नहीं होगी 1200 मेगावर्क शम्ता का यह विद्यूत सेयंत्र जो रूस से प्राप्त 11.38 बिलियन डॉलर के रियायती रिन से निर्मित किया जा रहा है अवामी लीग सरकार की एक प्रमुख मेगा परियोजना है